आप देखने हैं स्वेक्षी दियानी उस्चेलिए आईए बात करते हैं इस वक्ती कुछ बड़ी दिया की कानपूर टीम के ततुधान में विशुकप T20 विजेता टीम के सदस्वा, भारत के क्रिकेट टीम के चाइना मैन गेंदबाज कुलदीप यादो और कूच कपिल पांडे रिवर्स कलब के सनक्षक साजन राय और रोवर्स कलब के निर्वतमान अद्धक्ष अनिल राय को राश्टी रत्न सम्मान 2024 से डेरा रेस्टोरंड, डेरा रेस्टोरेंट साई कॉंपलेक्स जाजमों में आयुजीत किया गया, कारकरम का सुभारम भानू प्रकास सुकला के गीत मेरा रंग दे बसंत शोला पर आये और अतितियों को मंत्रमुग्ध कर दिया गया है, हना देश भक्ती गीत जाकर मंत्रमुग्ध किया और कुल्दी प्यादों ने अपने संबोधन में कहा है कि 17 साल बाद विशुकप T20 जीतने पर जो खुशी वा आनन्द महसूस हुआ है वह एक यादगार बन रही है, कानपूर के बच्चे देश में अपना नाम रोसन करें, हमें लगता है, हम ऐसा काम करें, ग्राउंड के बच्चे नाज कर सकें, और भारती टीम के लिए खेलना है कुप लब्दी है, कपिल पांडे ने अपने संबोजन में कहा है, कि आगामी स्री लंका की सीरीज में भी वह अपना सांदार प्रदर्शन करेंगे, और रोवर्स क्लब के सनक्षटर साजन राय ने कहा, कि कुलदीप यादोवा आलराउंडर बन कर उभरेंगे, और आसा है कि आसा ही नहीं है, हमें पूर्ण विश्वास है कि कुलदीप में एक आलराउंडर की प्रतिवाज शिपी है, रोवर्स क्लब के निवर्तमान कप्तान अनिल राय ने कहा, कि अंटी करप्सन फाउंडेशन की कानपोर टीम ने हमें लोगों को सम्मानित किया, हम हरते से अभार वेक्ट करते हैं, मंज का संचालन मनोज सेंगर ने किया, वहीं एंटी करप्सन फाउंडेशन ऑफ इंडिया के जग महंत्रा ग्रवाल कमर सिंग्यादो और दिलीब कुमार मिस्रा को तरंगा रुपटावार राश रत्म सम्मान दोहजार चौबिस सम्मानित किया, वहीं आदित्व सिंग्यादो, मीना सिंग्यादो, स्यू देवी, अग्रहरी, सैलजा, रावत ने पुस्व गुष्ट देकर सम्मानित किया, वहीं सामुहिक विवा के लिए क्यावन हजार दान दिया गया, वहीं अंटी करप्सन फाउंडेशन ऑफ इंडिया की कानपोर टीम ने ओम जन सेवा संसान की अद्धश सिू देवी, अग्रहरी, सी जैसवाल, विनोध मिस्रा, राकेश ओच्छा, ममता मिस्रा, राचे सवस्थी, सैलजा रावत, स्यू, देवी, अग्रहरी, स्रिया मिस्रा, और सीवान्स मिस्रा, यस मिस्रा आदिलोग मजोद रहे हैं